कि वरी गुड इवनिंग टोडियल स्टुटेंट्स जेए मेंस 2021 अगस्ट अकेंट शिफ्ट वन का पेपर है जुक्तल पेपर हुआ है उसका शिफ्ट वन का पेपर है कोशन इस बेज़ अपन कॉंप्लेक्स नमबर और आप सभी जानते हैं यह आपको गिवन है और यह ओमेग का इसका क्यूब रूट आफ युनिटी तो अपन ओमेगा की क्यूब रूट आप यूटि यूलीटी की प्रॉपर्टी जानते हैं वन प्लसोड प्लस मेंगा स्क्राइब लीर हुशन होता है और यूट्स प्लस मेंगा नहीं प्रों के लएक जैशिप्रों होते हैं एक Q1 होता है और उसके बाद omega की जो powers हैं वो repeat होना चुरू हो जाती है मतलब omega power 4 जो है वो omega power 1 के बराबर होगा omega power 5 जो है मतलब मैं जो बोल रहा हूं वो यह है कि तीन values तो आप यह जानते हो omega पर omega power 1 omega power 2 omega power 3 जिसका value 1 होता है अब omega power 4 जिसके बराबर होगा omega power 5 जिसके बराबर होगा omega power 6 omega power 7 omega power 8 और इस तरीके से अब complete करते जाएए तीन तीन के multiple तो यह अब आपने पढ़ा है तो हमको 21 तक यह देखिए आप यहां पर जैड का power 1 से शुरू होके कहां तक गया है 21 तक तो मैं यदि तीन तीन के pair बना दू तो इस तरीके से तीन तीन के साथ pair बनेंगे और सबकी value cmig जोकि यह जैड पावर 3 के बाद अगला time बनेगा जैड पावर 4 वाला जोकि इसके ब बराबर होगा और जैड पावर 6 जो है वो इसके बराबर होगा तो indirectly इसका value calculate करने के लिए हम केवल यह जो पहले तीन terms है हमारे जैड प्लस 1 अपाउन और जैड की जगा भी मैं ओमेगा लिख देता हूं ठीक है तो ओमेगा प्लस 1 अपाउन ओमेगा का क्यूब फिर ओमेग प्लस 1 अपाउन ओमेगा क्यूब का फ्यूब और इंटु 7 कितने टर्म्स बनेंगे यह साथ तो इंटु 7 कर दिया अब आप इनका value calculate कर लीजे बस simple है तो 21 प्लस you know that omega plus 1 upon 1 upon omega को अपन omega square लिख सकते है और omega plus omega square का value minus 1 होगा minus 1 का cube minus 1 आएगा यह भी minus 1 का cube minus 1 आएगा यह 1 plus 1 2 का cube 8 आता है और इंटु 7 है so now when we calculate so this gives you 6 into 7 which is 21 plus 42 the final answer is 63 so this question answer is 63 thank you so much